जहां 26.7% केसिज एप्रेल में आ रहे थे हमने उसमें एक काफी नोटेट कमी नोट की और लेकिन अब देश में सेकिंड हाइस केसिज इन टम्स अफ कॉंट्रिबूशन महराष्ट्रे से 20.8% केसिज जो देश में ओर और रिपूर्ट हो रहे हैं महराष्ट्रा स्टेट से आ रहे हैं इसी तरह तमिलनाडू में जहां एप्रेल मा में 4 प्रतिशत केसिज आते थे मही में वे बढ़े और 9.9% हुए और जून में उनका कॉंट्रिबूशन ओवर और 17.6% था जो इस महा के आते हुए घटकर करीब 8.5% रहे गया है आंधर प्रिदेश में इसी तरीके से देखे तो 2.8% केसिज एप्रेल माह में थे 6.5% केसिज मही में थे और वे बढ़े और 8.7% केसिज जून माह में आंधर प्रिदेश से रिपोर्ट हुए और अभी और 7.3% केसिज आंधर प्रिदेश स्टेट से नोट हो रहे हैं इसी तरीके से उडीशा से जहां एप्रेल म 6.5% केसिज उडीशा स्टेट से रिपोर्ट हो रहे हैं यानि कि हम देखे तो पाते हैं कि इन 5 स्टेट से एप्रॉक्सिमेटली 73.4% केसिज जो इस महा में देश में रिपोर्ट हुए हैं वह इन 5 स्टेट से इन प्रतिशत के हिसाब से आते हैं साथ ही हम देखें कि वह जिले जहां 100 से अधिक केसिज प्रतिरोज के हिसाब से रिपोर्ट हो रहे थे तो वीक एंडिंग 4 मई के समय पर जहां ऐसे 531 जिले देश में थे वह वीक एंडिंग 2 जून तक घटे-घटे 262 जिले रहे गए और उसके बाद अगर हम कल का डेटा लें तो पाते हैं कि केवल 73 जिले देश में ऐसे हैं जहां पर सौ से अधिक डेली केसिज रिपोर्ट हो रहे हैं यानि कि दिरिदे मार्क रिडक्शन इन टरम्स आफ नंबर ऑफ डिस्टिक विचा रिपोर्टिंग हायर केसिज एंड वी सी कि इन्फेक्शन जो है वह एक ल 10 मही के समय पर जहां पर देश में करीब 37 लाग के करीब एक्टिव केसिज थे वह अब घटे घटे चार लाग 31 जार एक्टिव केसिज ही रह गया है और साथ ही हमारे देश का रिकवरी रेट जो करीब 33 पृतिशत था 12 मही के समय पर अब बढ़ते बढ़ते 97.3 परसंट रे करने के लिए टेस्टिंग एजन इंपॉर्टेंट टूल है तो उसके अंतरगत टेस्टिंग को देश में बढ़ाया गया और जहां एक समय पर जब हम 18 लाग औस तन टेस्ट प्रतिरोज कर रहे थे और उस समय पर देश में ओर और पॉजिटिविटी 21.6 प्रतिशत नोट की गई हमने टेस्टिंग पर उसी इस थाई से कारे करते हुए अभी हम देश में 17,44,000 औस तन टेस्ट प्रतिरोज कर रहे हैं और हम टेस्टिंग में ओर और केस पॉजिटिविटी में काफी एक विजिबल कमी नोट की है और जो घटे घटे ऑन एन एवरेज वीकली बेसिस प जा रही है वह संख्या भी कम होते मोते अब केवल देश में ऐसे 55 जिले उन 13 स्टेट में रहे गए हैं जहां पर की केस पॉजिटिविटी इस मोर दें 10% यानि कि जरूरी है कि वह जिले जहां पर क्लस्टर ऑफ केस या केस पॉजिटिविटी हाई है वहाँ पर हम इंटेंस एक important tool के रूप में हमारे सामने हैं और जिसके अंतरगत हम देखते हैं कि देश ने अब 38 करोड का भी आकड़ा in terms of overall vaccine doses delivery पूरा किया है first dose के रूप में 30.66 crore vaccine doses दी जा चुकी है और second dose के रूप में 7.49 crore vaccine doses among the identified priority age group has been given इस समय पर जहां एक स्थाइप पर हमारे active cases में कमी आ रही है हमारा recovery rate बढ़ रहा है हम साथ में यह भी देख रहे हैं कि daily cases में भी कमी आ रही है जरूरी है कि हम समझें कि अगर हमारे जो cases एक limited geography में रह गए हैं तो हम किसी भी तरह की धिलाई ना करें यह विशह हम आप साम लोग के सामने इस दृष्टी से लाना चाहते हैं कि अगर आप देखें कि जहां एक स्थाई पर पूरे विश्व में जब करीब 9 लाख cases प्रती रोज के हिसाब से रिपोर्ट हो रहे थे 29 अपरेल के समय में और उसके बाद continuous basis पर उन cases में कमी आ रही थी तो पिछले कुछ दिनों से globally विश्व में भी हम cases में एक growth note कर रहे हैं higher number of cases are getting reported across the world which remains a cause of concern और उसी को हम further state country wise analyze करें तो हम देखेंगे कि जैसे United Kingdom में जहां पर एक peak आई थी in February और 59,000 cases के करीब रोज cases report हो रहे थे वहाँ पर cases कम होने के बाद फिर से distinct rising cases note किया जा रहा है और करीब 34,000 के करीब cases पृति रोज के हिसाब से report हो रहे हैं similarly अगर आप देखें इसी तरह से Russia में जहां 28,000 cases एक peak के समय में आये थे तो वही पर एक distinct peak in terms of 25,000 cases एक high surge category और एक high surge factor हम वहाँ पर भी note कर रहे हैं कि उस देश में भी cases बढ़ रहे हैं अगर हम अपने आसपास के देशों में देखें तो वहाँ भी आप note करेंगे जैसे बांगला देश में एक peak जो 7,000 cases के करीब थी अब जो next peak हम observe कर रहे हैं और continuing basis 13,000 से अधिक cases प्रती रोज के हिसाब से रिपोर्ट हो रहे हैं इसी तरीके से जहां इंडोनेशिया में 12,000 के करीब cases प्रती रोज आ रहे थे अभी एक surge category नोट करते हैं वहाँ पर भी 40,000 से अधिक cases प्रती रोज के हिसाब से देश में रिपोर्ट हो रहे हैं यह हमारे लिए cause का विशह है हमें समझना चाहिए कि हम अपने देश में और बाहर देशों में cases की trajectory क्रों समझते हुए किस तरह की साफदानी हमें बरतनी है ताकि infection हमारे देश में फिर से ना फैल सके इसी संदर्व में हम आपको बताना चाहेंगे कि जैसे आप देखें कि कुछ states हमारे देश में भी ऐसी हैं जहाँ पर कि अब हम एक further surge in cases नोट कर रहे हैं उधारन के रूप में देखें मनिपूर, मिजोरम, तुरिपूरा, अरुनाचर प्रदेश और इसी तरह कुछ states ऐसी है जहाँ पर cases में कमी तो आई है लेकिन एक proportionate reduction जैसे कि overall देश में cases में कमी आई है उत्रा ना होते हुए वहाँ पर एक plateau के रूप में cases अभी भी report हो रहे हैं और इसलिए जरूरी है कि containment पर हमारे efforts उसी स्थाई से बने रहें इसी संदर में जैसे आप सबको अवगत है हम देश के स्थाई पर continuous basis पर evolving situation को monitor करते हैं और states से discuss करते हुए कैसे क्या efforts किये जाएं ताकि हम COVID को manage कर सके हैं उसके बारे में चर्चा करते रहते हैं हमने पिछले कुछ दिनों में कुछ central teams भी 11 states में depute की है so that they can help and aid state government in COVID-19 management जिसके अंतरगत हमारी साथ North East states में हमने teams बेजी हैं साथ ही महराष्टरा, 36 गड़, केरला और उडिसा स्टेट में भी क्यूकि वहाँ पर एक growth trajectory या कुछ जगे पर high case positivity note की गई थी तो उन states में भी हमने central teams बेजी हैं आज ही मानने प्रदानमंत्री जी के इस type पर honorable chief ministers जो north eastern states के हैं उनके साथ एक चर्चा की गई एक video conference की गई जिसमें मुख्यते मानने प्रदानमंत्री जी ने cases की growth trajectory को समझते हुए एक स्थाई पर उन्होंने बहुत ही संतोष जताया कि कैसे patience और dedication के द्वारा इन particular states में जबकि इनके unique geographical challenges हैं किस तरह से वहाँ पर काम करते हुए एक type testing, treatment infrastructure और कैसे वहाँ पर health care workers ने extra doses भी vaccination drive में अच्छे दर्ण से काम करते हुए extra doses भी लगाई जैसे कि अगर एक particular while में 10 doses थी और एक extra होती है तो उन्होंने कैसे गैरा डोजे लगा कर saving की और vaccine wastage की बजाए vaccine efficiency पर काम किया जिसके लिए उन्होंने वहाँ के healthcare workers को अपना साधुवाद दिया However, इसके बारे में बात करते हैं माने प्रधान मंत्री जी ने वहाँ पर case positivity या number of cases जो बढ़ रहे हैं उसके बारे में अपना उन्होंने doubt उन्होंने अपना चिंता भी व्यक्त की उन्होंने highlight किया कि जरूरी है कि हम early science को समझते रहें और जहाँ पर भी cases या positivity बढ़े वहाँ पर stringent steps लिए जाएं साथ ही उन्होंने कहा कि cases management में, COVID-19 management में सबसे मुख्य अंश होता है कि हम community को aware करें community का सहयोग लें और COVID appropriate behavior को continuous basis पर अपनी life का part बनाएं उन्होंने बताया, उन्होंने चिंता व्यक्त की कि जैसे कुछ reports आ रही हैं जहाँ पर कुछ लोग मास्क नहीं पहन रहे हैं या COVID safe behavior का follow नहीं कर रहे हैं, particularly markets और tourist location में तो उन्होंने highlight कि जरूरी है कि उस बारे में community को aware किया जाया और उनका support लेकर उस process को manage किया जाये उन clusters में जहाँ पर cases report हो रहे हैं, उनको वहीं पर control करें और health infrastructure continuous basis पर बढ़ाते रहें जरूरी है, mask, दोगज की दूरी और hand hygiene पर हमारा उसी ठाई पर कारे चलता रहे साथ ही उन्होंने यह भी states के मानने मुख्यमंत्री से request की कि geographical challenges को समझते हुए कैसे vaccination centers और interior area में ले जाए जाएं ताह कि public को वहीं पर vaccination की सुविधा हुपलब्द की जा सके साथ ही PM care और अन्य scheme के द्वारा जो oxygen plant, PSA oxygen plant sanction हुए है माने प्रदान मंत्री जी ने सभी मुख्यमंत्री से निवेदन किया कि उन PSA plants को जल्दी से जल्दी पूरा किया जाए और skilled manpower create की जाए ताकि अगर कभी भी cases बढ़ें तो वहाँ पर oxygen की सुविधा उपलब्द हो साथ ही उन्होंने कहा कि जन आंदोलन, जन भागिदारी के रूप में चाहे local celebrities हों, चाहे पंचायती राज institutions हो, चाहे youth group हो उनको continuous basis पर involve किया जाए ताकि कुछ areas जहां पर अभी अधिक केसिद आ रहे हैं उनको monitor किया जा सके जो ongoing मंत्र है in terms of दवाई भी कडाई भी उस पर सतत रूप से हम कारे करते रहें और हमारी जो five-fold strategy है that is testing, tracking, treatment, vaccination और COVID appropriate behavior उस पर कारे चलता रहे उन्होंने सभी मुखे मंत्रियों से निविदन किया कि सजगता और सतर्कता और साती हर स्थाई पर हर स्थाई पर सबका सतत प्रियास जरूरी है ताकि हम COVID की महामारी से निमट सकें इसी संबन में उन्होंने यह भी अवगत किया कि माने प्रधान मंत्री जी के स्थाई पर 23,123 करोड का जो emergency response और health system preparedness package है उसका इस्तेमाल 39 की states और देश की सबी states में health infrastructure बढ़ाने के लिए और COVID management के उसके इसलिए इस्तेमाल किया जाए जिसमें मुख्यत है हम आप लोग की दर्ष्टी में लाना चाहेंगे कि इस package के तहट करीब 20,000 नए ICU beds बनाये जाएंगे जिसमें से 20 प्रतिशत beds pediatric ICU beds होंगे यानि कि छोटे बच्चों के लिए बनने वाले ICU beds साथ ही इसी package के तहट हर जिले में एक pediatric unit बनाई जाएगी और साथ ही हर state के लेवल पर union territory के लेवल पर एक center of excellence for pediatric children बनाया जाएगा जो कि इन जिले स्थाई पर बनने वाली pediatric unit की hand holding करेंगी उनको टेली ICU services प्रोवाइड करेंगी ताकि field थाई पर हर particular child अगर वे बिमार होता है और वे इस center पर आता है तो उसको proper treatment मिल सके उसके साथ ही इसी package के तहट additional beds चाहे हमारे community health centers हों चाहे हमारे primary health centers हों वहाँ पर based on need based on case trajectory और particularly जो हमारे tier two towns हैं या tier three towns हैं वहाँ पर ऐसे beds temporary hospitals बनाया जाए और ज़रुरत पड़े तो bigger field hospital जो 50-100 beds के हों उनको भी need के स्थाप से state के लेवल पर बनाया जाए जैसे की एक थाई पर PSA plant sanction किये जा रहे हैं उसी के साथ ही इस package के तहट 1050 numbers of liquid medical oxygen storage tanks hospitals थाई पर बनाया जाएंगे जो की medical gas pipeline से न्यूक थोंगे ताकि जब भी कभी वहाँ पर कोई plant लगे तो उसके द्वारा storage और supply का पूरा distribution manage किया जा सके जरूरी है कि हम अपना ambulance का network और बढ़ाएं ताकि patient की shifting time पर हो सके जिसके लिए इस package के तहट 8800 से अधिक additional ambulances भी provide की जाएंगी drugs और diagnostic की supply को streamline किया जाएगा और government of India के स्थाई से एक buffer stock in collaboration state government बनाते हुए ताकि drugs और diagnostic में भी कोई कमीना हो साथ ही कैसे हम अपनी HR को upgrade करें either using in terms of undergraduate और postgraduate medical interns या final year के MBBS के students, BST और GNM nursing के students ताकि हम continuous basis पर अपने देश के हर प्रांत में medical services provide कर सकें इसी के साथ ही जैसे हम सब को अवगत है कि किस तरीके से COVID और emergency infectious disease management में हमारा movement हम चाहते हैं कि control करें, restrict करें तो अगर कोई छोटी बिमारी हो तो उसके लिए कैसे हम telemedicine का इस्तेमाल कर सकें तो इसी package कहता है देश के हर जिले में एक telemedicine hub बनाया जाएगा जिसके द्वारा इस अंजीवनी यानिकी tele consultations उस level पर provide की जाएगी